नमस्कार मित्रो स्वागत है आपका वाईदीन में आज हम एक पाकिस्ताईी पत्तरकार जो कि एक नेपाली पत्तरकार को आपने टीवी चैनल प्रोग्राम में बुला कर भारत के खिलाब कैसे चुगलिया कर रहा है और देखिए किस तरह नेपाली लोगों के मन में कितना जहर ब्राओा है जो भारत के किलाब हो रहे हैं यह आगे खूद ही देखिए एसाथ यह साथ निपाल निपाल और इंडिया के माबे इन पी सड़की तामीरी पर और जो नक्षा है जो टेरिट्रीज है निपाल और इंडिया की जो डेफिनेशन्स हैं वहाँ पे भी फरक आया है बंगला देश में आप देख लें कि बंगला देश में पी जब से 370 इनों ने रिवोक किया है वहां पे जो एक करोर के करीब जो बंगाली मुसलिम्स हैं उनके स्टेटिस के हवाले से भी सवाल आ गया है तो यह सारी चीजें जो खिते को डिस्टेबिलाइ कर रही है इस पर गुफ्तुगू करेंगे आज हम जाएंगे कि थोड़ सा निपाल का प्रस्पेक्टिफ फिले तो हमें जॉइन करेंगे आज डॉक्टर कृष्णा उपदाया डॉक्टर कृष्णा लंडन में मुकीम है निपाल से इनका तालुक है और यह पढ़ाते भी है आई यार के भी 30 साल से जाएदिये हैं human rights के इनोंने सर्विस पी इनोंने दी है उस पर इन पे गुफ्तुगू करेंगे तो डॉक्टर कृष्णा हमें जॉएंग करेंगें उनसे गुफ्तुगू करते हैं डॉक्टर कृष्णा Welcome to the show तेंक यू जी, तेंक यू जी, मैं आपको बहुत सुक्रिया दा करता हूँ, क्योंकि आपने मेरे अपनी बात रखने के लिए जो अपर्चुनिटी दी है, उसके लिए मैं आपको सुक्रिया कहता हूँ, और जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उनके लिए भी मैं सलाम कहता हू जी डॉक्टर करिशना और हम शुकर गुजारे हैं कि आप उर्दू में आप बात कर रहे हैं आपकी उर्दू पी अच्छी है जिसमें हम करते हैं सबसे पहले जो निपाल और इंडिया का जो इशू बना है सर्क ये इसके ज़र परस्पेक्टिव करें और निपाल ने इतना फ नक्से की बात आ रहा है ना ये इसका कोई हिस्टोरिकल प्रस्पेक्टिव है यह है कि जब और हमारे जो जितने भी परोश यह हैं उनका जब नक्सा या तो सहरा फिक्स नहीं था बोर्डर फिक्स नहीं था नेपाल का पहले से ही था यह वज़ा है कि नेपाल हमेशा सोबर बेन रहा है वो बरतानिया की हुकूमत में नहीं आए तो जब बरतानिया के लोग वहां पे थे और ब्रेटिस इंडिया वहां पे था तब से ही वो उसका जो बोर्डर था वो तैह हो चुका था वो तैह होने के लिए एक दो लड़ाई तीन लड़ाईयां हुई पहली दो ब बार जब उन्हों ने चड़ाई की तो नेपाल को हार ना पड़ा कि उनके पास अच्छे हथियार थे कुछ से कुछ वज़ा था तो फिर क्या हुआ उसके बाद 1814 में एक ट्रीटी हुआ जिसको सुगोली ट्रीटी कहते हैं और सुगोली ट्रीटी ने ये कहा कि जो वेस्ट चांधियं में काली दरियां है, नर्दी है एक गराशा, काली के इस्ट में और इसके जो बंगल से लगा हुआ एक मेची नर्द्य है, उसके इस्ट का जो जमीर है वो नेपाल का है बस होई ट्रीटी है, उसमें हो ही लिखा हुआ है, अब ट्रीटी अबी भी बीहें तो सिस्टीज में जब लड़ाई हुई चाइना और इंडिया का उसके बाद नेपाल के 18 प्लेस थे जो 18 जगह थे वहाँ पे इंडियन चेक पोश्ट था तो हमारे जो जबाने के वजीर हाजम होगा करते थे किरतिनीरी बिस्ट उन्होंने बहुत कोशिश की और इंडिया को कहा क आप यह फटा ले उन्होंने 17 जगह से हटाया एक काला पानी जो कहते हैं अभी जिस जगह पे हम लोग बात कर रहे हैं जो जगह से उन्होंने नहीं हटाया इंडिया कह रहा है कि यह तो हम नहीं जाएंगे वहां से आपकी पार्लिमेंट पी उसको एप्रूफ कर रही है कि हम इस्टोरिकल प्रूफ या तो आप दिखाओ या तो हम दिखाते हम भी दिखा ले एक और demandé है कि सिर्फ उनके नकजखा में भी है उनकी जगह में भी है जादा थोड़ा समझाता हूं अभी प्रोब्लम क्या है historical proof यही है कि सिर्फ उनके नक्सा में भी है उनकी जगे में भी है जो डोकुमेंट है अभी देखे मैं अब ज्यादा थोड़ा समझाता हूं अभी problem क्या है वो कहते हैं हाँ ठीक है काली से इधर वाला को नेपाली कहते थे हम भी मानते हैं लेकिन problem कहा हो गया और जिसको काली ब मसला है तक करस मिलेए उन्हों नानका बनाया नवेंबर में उसके बाद जो अभी का इलाका है उसको भी इंडिया में दिखा दिया उसके बाद नेपाल ने प्रोटेस्ट किया इसलिए यह निकाला अब नेपाल चाहता है कि वो से हऽल करें प्रूप के आधर में बैठें डॉक्टर कृष्णा ये अभी की बात नहीं है देखें अभी तो ये हो गया दो तीन साल पहले जब पेटरोल का क्राइसिस हुआ तब भी तो इसी अनीजी नेस आना शुरू हो गई है इंडिया कहता है कि निपाल जा रहा है चाइना के कैम्प में चाइना की बैकिंग है उसक रहे हैं देखें नेपाल के फॉर्ण पॉलिशी में एक चीज हमेशा रहा है हम लोग कहा कि हम लोग दोनों के बीच एक कुछ डिस्टेंट मेंटेन करेंगे बाराबरी की दूरी बनाए रखेंगे आप पॉलिटिकली हम इंडिया के साइड है जो खुला है तो पॉलिटिकल को बड़े इंडिपेंडेंट रखें और इंडिया चाहता है क्योंकि हम लोग उनके साथ बड़े डिपेंडेंट थे व्यापार उदर से चलता था सामान उदर से आता है इसलिए उन्हों वह चाहते थे कि हम उनकी पास पॉलिटिकली भी ज्यादा डिपेंडेंट रहें नह एक इंडिया नहीं वहां पे डिफरेंट ओपिनियन से हैं ना तो वो लोग साथ ही अब नेपाल के लोग कर रहें कि हम पता हैं हम फैक्स में जाएंगे लड़ते रहें बोलते रहेंगे बात करते रहेंगे इसने भी रहें नेपाली बहुत सारे ऐसे बोर्डर पॉइंट्स थ देख लेना जो कश्मीर में हो रहें देखें पाकिसान इंडिया है इस्टारिकली हमारा मसला है सबकुछ कश्मीर के जो लोगों के साथ जो हो रहें लॉक डॉन में रखा हुए सिर्फ पांच अगस्ट से बंद करके रखा हुए अब कोविट की वाश से हुए नहीं पसा च चल रहे हैं बंगला देश के साथ अलएदा अनीजीनेश चल रही है तो यह जो इंडिया की जो बिलेजरेंस है कब जाकर रुकेगी और इसका क्या सुलूशन क्या है तो अब मोदी जी की जो बात है उनको थोड़ा मिस कैलकुलेशन हो गई कि उनको लगा कि मेरे पास अभी अमेरिका है मैं कुछ इस पार उनकी जो कैलकुलेशन थी वो बिस कैलकुलेशन कर रहे हैं एक दूसरी बात यह है कि उनकी जो पॉलिटिकल आइडियोलोजी है ना यह पॉलिटिकल आइडियोलोजी भी थोड़ा सता रहा है क्योंकि यह जिनको आइडियोलोजी है वो ऐसी जो अपने से दुसरों को बड़ा समझना आरेसस वाली वह फाशिजम जो पहले हिटलर करता था जो हमारे प्राइमिस्टर कहते हैं वह आ गया कि जियार सुपीरियर जी कि हम बाकियों से बेतर हैं अब यह चीज़ और इस तरह के बाकियों को जिंदा रहने का हगना देना के और रहें तो सबसर्भी एंटरेंगे हमारे अंडर रहें तो इस पर तो कोई ना कोई रेक्शन तो होगा तो आप लोग इसको कैसे देख रहे हैं नेपाल में अब कोविट नहीं होता तो इंडिया में क्या होता इतने सारा आप वहाँ पे चल रहा था अब मेरे कुछ दोस्त हैं वहाँ पे जो रभी नाहर जी है वो हमन रैट्स वाले हैं वो वी चल रहे थे उदर अब सारे लोग शड़ा में आ गए थे अब लोगों को भी बहुत पु कम हो गया या तो कम्प्लिटली कम हो लेकि डॉक्टर करिशना अब कमिंग बैक टुजा इसू के निपाल अपने नक्षे अपने खिते के लिए निपाल इस वेरी वेरी सीरियस और उसमें स्टेट फास्ट भी रहेगा उससे अपने स्टांस से नहीं हटेगा निपाल क्लियर रहे है कि वह अपने खिता इंडिया को नहीं देगा दोखें बड़ी आराम से देखें एक चीज है जिसको लोग कैते थे जो महदेश के लोग नेपाली हैं कैते ती कि नेपाली स्टेट हमको डिस्क्रिमिनेट कर रही है और जो नेपाल के पहार के लोग थे मैं हमारे जैसे लोग, वो भी कहते हैं कि तुम लोग साथ बहुत इंडिया के क्लोज ओ, इंडिया के इंट्रेस्ट में काम करते हुँ, वह प्राहली भार पार्लेमेंट में आये और बहुत ही आपको sentimental statement देखा कि हम इस मुद्दे में आपके साथ हैं हम सब साथ हैं देखिए अभी क्या नेपाल का ये क्या दिखाता है उसको आपको national जो confidence है ना वो दिखाती है अब एक भी parliamentary नहीं कहा किसी नहीं नहीं कहा कोई भी party आपकी इसके नहीं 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 कहा किया और जिस तरह कश्मीर में पिया देख लेकिक कश्मीर में भी कुछ ऐसे leadership ती जो इंडिया के साथ थी लेकिन जब से ये पांच अगस्त हुआ वो भी अब इसमें आगी पूरा कश्मीर भी एक तरह से unanimous हो गया कि हमने नहीं कबूल करनी इस त कान नहीं बनना जिस तरह इंडिया भुटान को ट्रीट करता है तो नेपाल कहता है कि वी आरा सौवरेंड कंट्री और हम उस तरह ट्रीट नहीं होंगे क्या यहीं बात है है यहीं बात है हम तो ब्रीटिस टाइम में प्रोटेक्टरेट इस्टेट भी नहीं थे आप उसकी रूल में तो नहीं थे नहीं थे जब ब्रीटिस हम लोग को चाहते कि ना आपको प्रोटेक्टरेट इस्टेट देंगे या कि आप अलग साए बना रहेंगे लेकिन हम आप को बाहर से सपड़ वो भी हमने नहीं चाहा गरीब थे लेकिन हम लोग नहीं चाहा है कि हम उर्वत में भी हो फिर भी हमने नहीं चाहा कि हम आप किसी को आपकी दबाब हम एक्षेट करें है ना तो नेपाल की जबर्जस साइकोलोजी यह एक जात का नहीं एक लेंग्विज वाला का नहीं है यह सब की शब एक होके कह रहे हैं कि यह हमारी जमीन है यह हमारी पहचान है वह तो पाड़ है कोई साहिद बैठ भी नहीं शकता लेकिन पहचान है आपकी नैशनल पहचान होते हैं लोगों को बहुत बश्यार होते है ओर अपने मुलकों प्यार करने का सबको हख होता है ना वहीं कर रहा है ने पालीन इसले वर दिल की बात कर रहा है और उसमें यह के साइस ड़िन्ट मैटर के इंडिया के पास अगर बहुतर रिसे आज़ आशव है कि जो इंडिया के सिर्पिताइजर भी थे आपकी जो बोत होती है यूएन में जाएं तो बराबर होता है वो आपकी साइज डिसाइड नहीं कर तो हम लोग आप से बराबरी के हिसाब से बात करके इसको चुल जाना चाहते हैं आखिर तो आप जितने भी लड़ाएं कितने लड़ने का तरीका भी फरक होता है पतर से लड़ रहे हैं बोलो चाइनीज और इंडियन हम बात से बात कर रहे हैं बस तरीका होता है अपना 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 तो अब ही ये बात है आपने मेरे क्या होने वाला है इसके बारे में आप पूछ रहा है ना ये मुझे थोड़ा प्रोब्लम दिखाई दे रहा है अभी नक्सा आने के कुछ दिन बात आप इंडिया की कुछ लीडरों की टोन आपको बहुत रिकॉंसिलेटरी लग रहा था बहुत सारे ऐसे इंटर् बात की लेकिन जो चाइना के साथ हो रहा था अभी इनके प्रोब्लम आ गया इसके बात अभी मीडिया ये कहने लागा भई नेपाल भी आँख दिखा रही है तो अब फिर भी नेपाली लोग कहते हैं भई हम लोग आँख नहीं दिखा रहे हैं हम अपने जमीन को देख रह रही है च्योंकि चाइना के साथ जो अभी प्रोब्लम बढ़ रहा है जो जो थोड़ा नेपाल के साथ भी अभी जो हम लोग बात उपन करने की बात सोच रहे हो थोड़ा भूमिंटिक बता है क्योंकि देखें चाइना से अगर उनको मार पढ़ लिये तो उन्हें निपाल कमजोर नजर आ रहा है तो चाइना के साथ तो गुशनी कर सकते हैं तो सारा घुसा अपना निपाल पे और यहां पे पाकिसानी प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के खिलाफ भी फ्रेंट करके अपनी डुमेस्टिक और्डियन्स को एकर सकते हैं डॉक्टर करिशना थैंक यू वेरी मच्छ फॉर यह टाइम बहुत शुक्री आपके टाइम का बड़ी इंपॉर्टन बात आपने की कि के निपाल इस वाइन कांटरी और जब पूरी निपाल क पूरा मुल्क मुतहिद है कि वो किसी की भी बुलिंग में नहीं आएगा कि जो इंडिया अगर चाह रहा है तो निपाल अपने स्टांस पे बिल्कुल काइम है और निगोसियेशन इसको सेडल करना चाह रहा है थैंक यू वेरी माच्छ डॉक्टर करिशना हमें जॉइन करन